Hey guys, welcome to Pihu TV. आज मैं आपके साथ Chak wali frock ki cutting और stitching शेयर करने वाली हूँ। ये मेरे पास तीन मीटर कपड़ा है, टोटल पाँच मीटर था, उसमें से मैंने प्लाजो बना लिया है और इस तरह की कुर्ती के लिए तीन मीटर कपड़ा काफ़ी रहता है। इस तरफ कपड़े की लंबाई है और इस तरफ चौड़ाई है। पहले बॉडी के लिए कपड़ा कट करेंगे, जितनी बॉडी तैयार रखनी है उससे एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। मुझे पंद्रह इंच तैयार रखनी है तो मैंने सोलह इंच पे मार्क किया और इतने कपड़े को डबल कर लेना है। एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा इसलिए लिया है क्योंकि आधा इंच शोल्डर में दबेगा और आधा इंच नीचे वाला पार्ट अटैच करने में जाएगा। कट करने के बाद इस कपड़े को हटा देना है। अब जो इस कपड़े की चौड़ाई लेनी है उसके लिए इस तरह से इसको डबल कर लेना है। जितना भी आपका बस्ट साइज़ होगा, जैसे मेरा बीस है तो बीस का आधा प्लस दो इंच और ले लेने हैं मार्जिन के लिए, तो मैंने टोटल बारह इंच लेते हुए इसको कट कर लिया है। अब इस पे मार्किंग कर लेते हैं। सबसे पहले तीरे का मार्क मैं सात इंच पे कर रही हूँ क्योंकि मेरा बैक नेक जो है वो ज़्यादा डीप नहीं है, तीन इंच तक डीप है। अगर आप डीप बना रहे हो नेक तो आप छः इंच तीरा ले सकते हो और कॉलर नेक के लिए आप तीरा साढ़े सात इंच ले सकते हो। आर्म होल लेंथ का मार्क भी मैंने सेवन इंचज़ पे किया और यहाँ से भी सेवन इंचज़ लेते हुए इसको ऊपर तक स्ट्रेट मिला दिया। अब जो मेरा बस्ट साइज़ है वो है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का हाफ लगाएंगे यहाँ पे टेन इंच। इसी तरह से कमर का हाफ लगाएंगे, सेवनटीन है कमर तो उसका हाफ हो गया एट पॉइंट फाइव इंच, लेकिन मैंने इसमें प्लेट भी डालनी है तो एक इंच यहाँ से एक्स्ट्रा ले लेंगे, तो नाइन पॉइंट फाइव मैंने टोटल ले लिया। अगर आप प्लेट नहीं डाल रहे हो तो आप उतना ही लोगे, डाल रहे हो तो आप एक इंच एक्स्ट्रा लोगे। और इस बाहर वाली मार्किंग को ऊपर बस्ट के मार्क पे मिला देना है। यहाँ पे आर्म होल की शेप ड्रॉ कर देंगे। ये तो हो गया बैक का आर्म होल। अब फ्रंट का आर्म होल मार्क करने के लिए यहाँ से हमने पौना एक इंच अंदर की तरफ लेते हुए इसे ऊपर मिला देना है और फ्रंट आर्म होल की शेप ड्रॉ कर देनी है। नेक की विड्थ का मार्क मैं तीन इंच पे कर रही हूँ और बैक नेक भी तीन इंच पे ही मार्क कर रही हूँ। फ्रंट नेक की जो लेंथ है ये मैं फाइव पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग फ्रंट नेक ले सकते हो। अब हाफ इंच शोल्डर डाउन करना है और इसे नेक की मार्किंग से मिला देना है। जैसे ऊपर दो इंच का मार्जिन है, कमर के पास भी दो इंच मार्जिन रख लिया। यहाँ पे एक इंच पे मार्क करते हुए इसे इस तरह से यहाँ तक मिला देना है। अब हमने जो बाहर वाली मार्किंग्स हैं इन पे कट कर लेना है, यानी जो बैक पैनल वाली मार्किंग है इन पे कट कर लेंगे। इतना कट करने के बाद इसमें से एक पैनल हटा देना है और फ्रंट आर्म होल और फ्रंट नेक की cutting कर लेंगे। आप चाहो तो फ्रंट नेक को बुकरम की हेल्प से भी बना सकते हो, तो आप कट मत कीजिए और इसी पे बुकरम को अटैच कर लीजिए। बॉडी की cutting कंप्लीट हो चुकी है। अब नीचे वाला पार्ट कट करने के लिए ये आगे बचा हुआ कपड़ा मैंने ले लिया है। अब इसकी लंबाई किस तरह से लेनी है, जितनी बॉडी तैयार रखनी है, जैसे मुझे फिफ्टीन इंचज़ बॉडी तैयार रखनी है तो फिफ्टीन इंचज़ तक टेप को बाहर की तरफ निकाल देना है।
तो इस तरह से 15 इंचज़ रखते हुए जितनी kurti की लंबाई आपको तैयार चाहिए, जैसे मुझे 43.5 रख रही हूँ मैं kurti की लंबाई तैयार तो 43.5 पे निशान लगा लेना है। और इसके बाद डेढ़ इंच और ले लेना है। डेढ़ इंच इसलिए लिया क्योंकि आधा इंच जब हम बॉडी इसमें अटैच करेंगे उसमें जाएगा और एक इंच नीचे बॉटम फोल्डिंग के लिए। तो अब मैं इसको यहाँ से रखते हुए मेज़र कर लूँगी, ये हो गया थर्टी इंचज़। तो थर्टी इंचज़ तक मैंने कपड़े को डबल कर लिया। ये मैंने पहले से ही इतना कपड़ा कट कर लिया था अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग, तो ये थर्टी इंचज़ तक डबल हो गया है। इस साइड से जुड़ा हुआ है, इसे भी काटते हुए अलग कर लेना है क्योंकि दोनों पैनल्स के लिए चाहिए, फ्रंट और बैक के लिए। कट करने के बाद ये मैंने बॉडी का एक पीस लिया है। बॉडी के सेंटर पे और इस कपड़े के सेंटर पे एक मार्क कर लेना है। ये एक रफली ऐसे ही मार्क कर रही हूँ क्योंकि इसमें हमने अब प्लेटें डालनी हैं ताकि प्लेटें सेंटर के दोनों तरफ बराबर बराबर डलें। आप इसमें धागा खींचकर भी प्लेट्स डाल सकते हो या फिर बॉक्स प्लेट्स भी इसमें इंसर्ट कर सकते हो। ऐसे बाद में इसमें मैं प्लेटें डालते हुए इस पर सिल लूँगी। तो चलिए अब बाजू की भी cutting कर लेते हैं। बाजू कट करने के लिए ये मैंने कपड़ा डबल करते हुए रखा हुआ है, तो दोनों बाजू के लिए फोर फोल्ड है ये कपड़ा। यहाँ आर्म पिट से ढाई इंच पे मार्क करना है और जो आर्म होल लेंथ लेनी है वो जितना भी बस्ट साइज़ है उसका पांचवा हिस्सा जहाँ पे लगाएंगे, तो मेरे केस में चालीस इंच है, उसका पांचवा हिस्सा आठ इंच लेते हुए यहाँ से आगे दो इंच मार्जिन ले लिया है। अब जैसे आर्म पिट से ढाई इंच लिया है वैसे ही यहाँ ऊपर से ढाई इंच छोड़ते हुए इस तरह से शेप ड्रॉ कर देनी है। बाजू की मोहरी पाँच इंच है, इसके बाद डेढ़ इंच का मार्जिन रखते हुए मार्क कर लेना है। जितनी बाजू आपने तैयार रखनी है उससे आधा इंच कम लंबाई लें क्योंकि इसके आगे मैंने बाद में फ्रिल लगानी है। इन पॉइंट्स को भी यहाँ मिला देना है। ये cutting का मार्क है और ये फिटिंग का मार्क है। यहाँ पे भी फ्रंट आर्म होल की शेप इसमें ड्रॉ कर देंगे हाफ इंच के गैप पे, तो ऐसे इस पे कट कर देना है। इसके फ्रंट आर्म होल की cutting करने के लिए इसे खोलते हुए रखना है, कपड़े की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और फिर इसे कट करना है। अब इसमें लगाने के लिए ये फ्रिल का कपड़ा लिया है, ढाई इंच चौड़ी है, सिलने के बाद ये डेढ़ इंच तैयार रह जाएगी। और इसकी लंबाई जितनी बाजू की मोहरी है टोटल चौदह इंच कट की है, इसका तीन गुना ले लेंगे। तो ऐसे मैंने दो कपड़े ले लिए हैं फ्रिल के लिए। अब इसकी silai कर लेंगे। silai करने से पहले इसमें प्लेट्स के मार्क कर लेंगे। टॉप से टेप रखते हुए बारह इंच पे निशान लगा रही हूँ मैं, आपका जहाँ भी प्लेट का पॉइंट आता हो आप उतने पे मार्क कर लीजिए। यहाँ सेंटर से साढ़े तीन इंच के गैप पे मार्क करते हुए सीधा सीधा ड्रॉ कर लेना है। अब सेम मार्किंग बैक साइड पे भी ऐसे ही करेंगे। इसी तरह से दूसरे पैनल पे भी सेम इसी मार्किंग को हमने कर लेना है। अब इस पे silai लगा देनी है। जैसे प्लेट्स को सिलते हैं आधा इंच का दबाव देते हुए वैसे इस पे सिल लेना है।
तो ये एक पैनल पे मेरी प्लेटें आ गई हैं, ऐसे ही दूसरे पैनल पे भी मैंने इंसर्ट कर ली हैं। इन दोनों के तीरे को ज्वाइंट करना है, एक साइड से तीरे को ज्वाइंट कर लिया है। अब इसके नेक पे लगाने के लिए ओरेव स्ट्रिप ली है, लगभग दो इंच चौड़ी है। इसे इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, ओरेव तो सबको लगानी आती है, इसलिए मैं ज़्यादा आपको बता नहीं रही हूँ ब्रीफली। तो पूरे में लगाने के बाद इसमें पूरे में नोचिस दे देने हैं, इस तरह से छोटे छोटे कट लगा देने हैं। और अब इसका तीरे की इस वाली साइड को भी स्टिच कर लेना है। तो ये दोनों तरफ से तीरा स्टिच करने के बाद इसको अंदर की तरफ पलटते हुए इस पर तुरपाई कर लेनी है। तो मैंने इस पर अभी सिलाई लगा ली है, नेक ये रेडी हो गया है। अब ये बॉटम का कपड़ा लिया है। स्टार्टिंग से जैसे हमने कुर्ती में दो इंच का मार्जिन छोड़ा है, वैसे ही दो इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसमें छोटी छोटी प्लेटें डाल लेनी है। लगभग डेढ़ इंच के गैप पे मैं एक प्लेट उठा रही हूँ। तो आपने अपने कपड़े को एडजस्ट करते हुए बराबर बराबर गैपिंग पे प्लेटें डाल लेनी है। तो ये देखिए सेंटर पॉइंट तक मेरा जैसे कमर के पास से बाईस इंच था, तो ये सेंटर पॉइंट तक लगभग ग्यारह इंच ही है। ऐसे आधी प्लेटें डल गई हैं, इसी तरह से आगे भी प्लेटें मैंने डाल ली हैं। अब इसको इसमें ज्वाइन करना है, सीधी से सीधी साइड मिलाते हुए यहाँ पे स्टिच कर देना है। स्टिच करने के बाद ये एक साइड में जुड़ गया है और इसी तरह से मैंने दूसरी साइड में भी स्टिच कर लिया है। अब लगाएंगे इसमें फिटिंग की सिलाई। तो जैसे हमने दो दो इंच का मार्जिन छोड़ रखा था, तो दो दो इंच के गैप पे मार्क करना है और यहाँ ऊपर से टेप रखते हुए पंद्रह इंच पे मैं हिप का निशान लगा रही हूँ, या फिर आप इस तरह से भी मेज़र कर सकते हो, जहाँ भी आपका आ रहा हो बाईस या तेईस इंच पे आप इस तरह से इसको मार्क करते हुए इस पर सिलाई लगा लीजिए। एक साइड की मैं सिलाई आपको लगा के दिखा रही हूँ, इसी तरह से दूसरी साइड की भी लगा लेनी है और हिप के मार्क पे पहुँचते हुए सिलाई को पक्का कर लेना है। ऐसे ही इस साइड की सिलाई भी लगा देंगे। अब इसमें लगानी है बाजू, तो बाजू को रेडी कर लेते हैं। फ्रिल का कपड़ा है, इसकी एक साइड को क्वार्टर क्वार्टर इंच मोड़ते हुए फिर सिलना है, यानी टोटल आधा इंच तक फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगा दी है। अब इसमें छोटी छोटी प्लेट्स इंसर्ट कर लेनी है। डेढ़ इंच का गैप छोड़ देना है स्टार्टिंग से, क्योंकि बाजू की मोहरी का मार्जिन भी हमने डेढ़ इंच लिया है। ऐसे पूरे कपड़े में प्लेटें इंसर्ट कर लेनी है। बाजू की सीधी साइड पे फ्रिल को ऐसे रखते हुए आधे इंच के गैप पे सिलाई लगा देनी है। अब इसे इस तरफ करते हुए टॉप स्टिच लगा देना है। तो ये बाजू में फ्रिल लग गई है।
अब जैसे फिटिंग का हमने मार्क लगाया हुआ है वैसे इस पर सिलाई कर देनी है। मोहरी का मार्क पाँच इंच पे करते हुए बस सेम उसी मार्किंग पे हमने स्टिच कर लेना है। बाजू स्टिच हो गई है और इसकी सीधी साइड भी आप देख सकते हो। अब इसे कुर्ती में अटैच करना है तो बाजू की फ्रंट साइड और कुर्ती की फ्रंट साइड दोनों एक दूसरे के साथ मिलाते हुए रखना है। अभी ये इनकी उल्टी साइड्स हैं। बाजू को सीधा करते हुए कुर्ती के अंदर डालना है और फिटिंग की सिलाई दोनों की मिलाते हुए बाजू और कुर्ती की फिर सिलना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे इस कपड़े को जो भी मार्जिन है इस तरह से फोल्ड कर लेना है और फिर पूरा राउंड में स्टिच कर देना है। जैसे नॉर्मल कुर्ती में बाजू अटैच करते हैं वैसे ही करनी है। मैंने दो तरीके से बाजू अटैच करनी बताई हुई है, तो उस वीडियो का लिंक ऊपर राइट साइड में दिया गया है, आप देख सकते हो अगर देखना चाहो। अब यहाँ शोल्डर के लिए जो स्ट्रिप लगाई जाती है शोल्डर में, तो मैंने ऐसे एक स्ट्रिप रेडी कर ली है। इसको तीरे की सिलाई के नीचे रखते हुए स्टिच कर लेना है। ऐसे पूरे में सिलाई लगा दी है। ऐसे ही दोनों तरफ मैंने बाजू अटैच कर ली है। अब इसके बॉटम को एक इंच फोल्ड करते हुए स्टिच दे देना है। इसके बॉटम को मैंने फोल्ड कर दिया है। इसकी स्लिट्स को भी फोल्ड करते हुए स्टिच दे देना है। जैसे नॉर्मल कुर्ती की स्लिट्स को फोल्ड किया जाता है, सेम उसी तरह से इसकी स्लिट्स को भी फोल्ड कर देना है। तो स्लिट्स इसकी फोल्ड हो चुकी हैं, कुर्ती हमारी बन के रेडी हो गई है। तो आपने देखा कितना आसान था इस कुर्ती को बनाना। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.